एक बच्चे के लिए मापने को दिल्चस्प बनाया जा सकता है आप स्केल या पाहमानी के बेजाई रोजमर्रा की कोई भी वस्तू का उपयोग कर सकते हैं उधारन के लिए आप एक पैंसिल का उपयोग कर सकते हैं और बच्चे से पूछ सकते हैं मेज कितनी पैंसिलों के बराबर लंबी है। आप उन्हें दिखा सकते हैं कि मेज के एक छोड से पैंसिल को पंक्ति बद्ध करके दूसरे छोड पर पहुँचने के लिए कितने की गिंती होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छै, साथ। फिर मापने के लिए बच्चा अन्य चीजें ढूण सकता है। मापने के उपकरण के लिए आप अपने पास किसी भी वस्तु का उपयोग कर सकते हैं। ऐसा करने से बच्चा मापना खेल-खेल में सीख जाएगा। आप सकते में बच्चा में वस्तु काई जा हाएगा। आप खेलो बच्चा में सीख अन्य की। में में तकंवाओवा वस्तुог, आप सकते हैं। आपवा क्या हं आप अक्या अन्य जापकरण में जा वस्तु है 요 глаз烘 हैंнее, और यğ कोते झाजल